Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज है संडे। संडे को हम लोग लेकर आते हैं chart of the week और एवरी संडे हम एक ऐसा स्टॉक डिस्कस करते हैं uh, जिसमें एक अच्छा खासा पोटेंशियल नजर आता है। मींस नेक्स्ट वन ईयर में 40% प्लस का ग्रोथ देने का उसके अंदर पोटेंशियल होता है। uh, तो uh, उसके बारे में हम बिजनेस भी अंडरस्टैंड करते हैं, बिजनेस समझते हैं, फिर फंडामेंटल्स देखते हैं, उसके बैलेंस शीट, रेशियोज वगैरह सारी चीजें कि कहां से रेवेन्यू आई और कितनी आई और आगे क्यों आ सकती है। एंड uh, साथ में हम टेक्निकल एनालिसिस भी कवर करते हैं कि ऑपरेटर्स इस पर्टिकुलर स्टॉक में किस तरह की पोजीशंस बना रहे हैं। तो जब ये सारी चीजें कवर हो जाती हैं तो uh, यहाँ पर uh, हम एक कॉन्फिडेंस के साथ अपने ट्रेड को ले सकते हैं और uh, शांति के साथ बैठ सकते हैं जब तक टारगेट अचीव नहीं होता है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले, इन सब चीजों को डिस्कस करने से पहले हम दो चीजों का ध्यान रखेंगे। सबसे पहले, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ठीक सात बजे every day seven o'clock in the evening एक न्यू video हमारी आती है जिससे हम सब अपने ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टिंग स्किल्स को शार्प कर सकें, अपनी लाइफ को बेटर कर सकें। सेकंड, यहाँ पर मेरी किसी भी तरह की रिकमेंडेशन नहीं है, तो जो भी डिसीजन आपने लेना है वो अपने हिसाब से लेना है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए आ, मैं एक बार आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं, एक बार इसके बिजनेस को समझते हैं। तो जब हम आ, बिजनेस को समझते हैं, यहाँ पर Motilal Oswal group dot com पर हम जाते हैं तो यहाँ हमें पता चलेगा कि ये कंपनी किस किस बिजनेस में है। तो आर बिजनेस में अगर हम देखें, फाइनेंशियल सर्विसेज हैं, broking and distribution, asset management, private wealth management, home finance, institutional equities, private equities and investment banking. तो फाइनेंशियल सर्विसेज में आ, जो आ, जैसे इंश्योरेंस को डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, इन्होंने इंश्योरेंस के डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, ब्रोकिंग जो ब्रोकरेज फर्म्स हैं, एसेट मैनेजमेंट जो म्यूचुअल फंड्स हैं, एंड यहाँ पर प्राइवेट वेल्थ मैनेजमेंट में प्राइवेट इक्विटी आती है, एसेट मैनेजमेंट में आ, इनका पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस भी आती है। इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज अगेन जो प्राइवेट इक्विटी होती है, तो इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज, प्राइवेट इक्विटीज, इनमें बहुत बड़ा कुछ डिफरेंस नहीं होता है सच जनरल टर्म्स में। टेक्निकली जो डिफरेंसेस हैं हमें उस बात से बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। एंड इन्वेस्टमेंट बैंकिंग अगेन, तो ये जितने भी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड टास्क हैं, तो जो मेन बिजनेस है मैं इनको फोर कैटेगरीज में डिवाइड करता हूं। इनके सबसे पहले ये एक अच्छे बड़े स्टॉक ब्रोकर हैं, 25 ईयर्स से ज्यादा पुरानी ये कंपनी है और लगातार इन्होंने अच्छे से ग्रो ग्रोथ किया है, ग्रो किया है, ग्रोथ दिखाई है। सेकंड, ये म्यूचुअल फंड हाउस हैं। थर्ड, ये पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस हैं। तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस में यहाँ पर प्राइवेट इक्विटीज भी आ जाती है, यहाँ पर ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स भी आ जाते हैं, और यहाँ पर जो जनरल पोर्टफोलियो मैनेजमेंट की सर्विसेज हैं, यानी कि इनके तीन पीएमएस हैं, तीन चार पीएमएस हैं, वो भी आ जाते हैं। लार्ज कैप भी है, मिड कैप है, मल्टी कैप है, स्मॉल कैप है, वो सारे आ जाते हैं। उसके साथ में ये होम फाइनेंस में भी है, एस्पायर होम फाइनेंस के नाम से इनकी कंपनी है। उसके बाद में जो फिफ्थ है वो कि जो इनके कस्टमर्स हैं ये उनको दूसरी कंपनीज के इंश्योरेंस को भी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो ये इंश्योरेंस डिस्ट्रीब्यूटर भी हैं। तो ये फाइव मेन बिजनेसेस हैं कंपनी के। अब ये अपने इन फाइव में से कुछ में मार्केट लीडर हैं। जैसे अगर हम स्टॉक ब्रोकिंग की बात करें तो टॉप फाइव, टॉप टॉप सिक्स में आ जाते हैं। उसके बाद में अगर हम एसेट मैनेजमेंट की बात करें तो एसेट मैनेजमेंट में पीएमएस में खासतौर से ये टॉप टू में आते हैं और जो म्यूचुअल फंड हाउस है उसमें टॉप टेन में आ जाते हैं। तो हर चीज में इन्होंने अपना एक अच्छा खासा मार्केट शेयर पकड़ के रखा हुआ है। इनके बिजनेस की मेन बात क्या है कि इनका जो फ्रेंचाइज मॉडल है वो इतना बड़ा है, जो बिजनेस पार्टनर्स हैं वो इतने ज्यादा हैं कि जिन लोगों तक ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट नहीं पहुंच पाती वहां इनके फ्रेंचाइज मॉडल के थ्रू इनकी रीच होती है और जो कस्टमर्स पहले कभी किसी के भी कस्टमर्स नहीं थे वो एक्चुअल में कस्टमर्स इनके बन जाते हैं। तो इनका जो बिजनेस मॉडल है वो काफी स्ट्रॉन्ग बिजनेस मॉडल है और यही रीजन है कि लगातार कंसिस्टेंट ग्रोथ दिखाते रहे हैं आज तक। जो कंपनी के ओनर्स हैं मोतीलाल ओसवाल जी एंड रामदेव अग्रवाल जी, दोनों काफी डायनामिक हैं। अगर आप देखोगे तो टीवी पर भी उनके काफी इंटरव्यूज वगैरह आते हैं, आप सुनोगे तो सुन के अच्छा लगेगा। दोनों ही लॉन्ग टर्म ग्रोथ की हमेशा बातें करते हैं, हमेशा पॉजिटिव थॉट प्रोसेस रहती है। तो यहां पर यह चीज अच्छी है। अब अगर हम इनके फाइनेंशियल्स की बात करने लगे, फाइनेंशियल से पहले एक बार बिजनेस में आगे कैसे ग्रो करेगा वो अगर बात समझने लगे तो इंडिया में जो फिलहाल पर कैपिटा या फिर इंडिया में जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो काफी कम है। अगर हम इस चीज को एक बार सर्च करने लगे India's AUM in mutual funds versus यहां पर अगर हम देखें यूएसए या वर्ल्ड, तो कोई ना कोई फिगर हमारे यहां पर निकल कर आनी चाहिए। हम इसको ठीक से सर्च करते हैं। जैसे यहां पर लिखा हुआ है low penetration of mutual funds in India is also equivalent from equity mutual funds. Uh, AUM to GDP ratio is 4% compared with 63% of USA. This is a big, big difference between uh, India's uh, penetration and uh, penetration in US uh, in mutual funds. तो यहीं से सब कुछ पता चल जाता है कि इंडियन इक्विटी म्यूचुअल फंड का जो साइज है वो इंडिया की जीडीपी के कंपेयर में सिर्फ 4% है, जबकि अमेरिका का इक्विटी म्यूचुअल फंड का जो साइज है वो जीडीपी के कंपैरिजन में 63% है। तो यहां जो ग्रोथ आएगी वो दो तरीके से आएगी, एक तो जो ये परसेंटेज गैप है ये फिल होगा, दूसरा इंडिया की जीडीपी भी बढ़ेगी तो वो भी इंक्रीमेंट होगा। तो सब फॉर एग्जांपल अगर इंडिया की जीडीपी अभी 100 है, उस 100 के कंपैरिजन में सिर्फ 4 म्यूचुअल फंड्स में लगता है, इक्विटी म्यूचुअल फंड में। तो यहाँ पर फोर लगा म्यूचुअल फंड में हंड्रेड के कंपैरिजन में। आने वाले टाइम में क्या होगा, जबकि यूएस में कितना लगता है सिक्सटी थ्री हंड्रेड में से, तो आने वाले टाइम में क्या होगा, एक तो ये फोर हंड्रेड के कंपैरिजन में बढ़ता रहेगा, सेकंड ये हंड्रेड भी तो दस साल में यहां से बढ़ के टू हंड्रेड फिफ्टी के आसपास हो जाएगा। तो जब ये टू हंड्रेड फिफ्टी का फोर परसेंट तो अपने आप में टेन होता है, तो वो परसेंटेज भी बढ़ेगी एंड यहाँ पर जीडीपी भी बढ़ेगी। यहाँ पर डबल तरीके से म्यूचुअल ये बिजनेस ग्रो होने वाला है, और क्योंकि ये एक डोमिनेंट प्लेयर है तो इनका साथ में बिजनेस बढ़ेगा ही बढ़ेगा। जिस स्पीड से म्यूचुअल फंड का बिजनेस बढ़ता है उसी स्पीड से पीएमएस का बिजनेस भी बढ़ता है, उसी स्पीड से ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड भी बढ़ता है, उसी स्पीड से प्राइवेट इक्विटी बिजनेस भी बढ़ता है। तो ये सारे बिजनेस लगातार इसी हिसाब से बढ़ते हैं। अब यहाँ पर एक पॉइंट ये आता है कि vivek भाई, अगर हम इस पर्टिकुलर कंपनी की बात करने लगे मोतीलाल ओसवाल की, तो आ, क्योंकि आ, इनका जो स्टॉक ब्रोकिंग वाला प्लेटफॉर्म है वो आ, जीरो ब्रोकरेज वाला नहीं है। यहाँ पर ये परसेंटेज लेते हैं and everybody is going to Upstox and five Paisa and Zerodha, यहां पर लोग जा रहे हैं, तो इनके पास क्यों रुकेंगे। तो जैसे मैंने पहले ही बताया, इनका जो बिजनेस पार्टनर वाला मॉडल है वो बहुत स्ट्रॉन्ग मॉडल है एंड यहां पर ब्रोकिंग सिर्फ एक बिजनेस है, एक वर्टिकल है पूरी कंपनी के रेवेन्यू का। अगर हम यहां पर इनके बिजनेस में चले जाएं एक बार इस चीज को और डिटेल में समझने के लिए, तो मैं एक बार क्वार्टरली रिजल्ट्स में गया, क्वार्टरली रिजल्ट्स की मैंने यहां पर शीट ओपन की और यहां पर जो segment wise revenue and segment wise net profit होता है वहां पर जाकर एक बार देखते हैं, हमें पूरा डिटेल में पता चल जाएगा दैट व्हाट इज हैपनिंग. तो यहां हम गए सेगमेंट रेवेन्यू में। अब segment revenue and segment net profit में जब हम जाते हैं, segment results mean segment net profit, capital market is 165 crore rupees का नेट प्रॉफिट है, बिकॉज uh, ये 16518 लिखा हुआ है एंड द रेवेन्यू जो ये फिगर्स लिखी हुई है दैट इज इन लैक्स, तो ये हमारा करोड़ में हुआ 165.18। अब 165 करोड़ का नेट प्रॉफिट है इनका, नेट प्रॉफिट नहीं ग्रॉस प्रॉफिट होता है क्योंकि यहां पर ये बिफोर टैक्स होता है, तो 165 करोड़ का ग्रॉस प्रॉफिट है ब्रोकरेज बिजनेस से। फंड बेस्ड एक्टिविटीज ये है 327 करोड़, तो यहां पर जो फंड बेस्ड एक्टिविटीज है 327 करोड़ एंड जो एसेट एंड वेल्थ मैनेजमेंट है दैट इज 155 करोड़। तो अगर 327 प्लस 155 को दोनों को ऐड कर लिया जाए तो यहां पर ये 492 करोड़ बैठता है, आ, 482 करोड़ बैठता है, आ, फोर हंड्रेड, 482 करोड़ बैठता है, 82 करोड़ बैठता है, ठीक है, 482 करोड़। आ, और आ, यहाँ पर ब्रोकिंग से कितनी है 165 करोड़। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक ही सेगमेंट में काम कर रहे हैं, जो इनका मेन बिजनेस है fund based activities, asset and wealth management, वहां से ज्यादा नेट प्रॉफिट आता है और स्टॉक ब्रोकिंग से कम आता है। यहीं इसी के कंपैरिजन में जो अप स्टॉक्स हैं और जो ज़ीरोधा है, उनके पास जो मेन रेवेन्यू आती है वो ब्रोकरेज बिजनेस से आती है, क्योंकि उनके बाकी दूसरे बिजनेसेस नहीं है एज सच। और यहाँ पर इनकी तो ये आपस में एज सच कंपटीशन में है नहीं, हमें ऐसा लगता है कि ये कंपटीशन में है, ये कंपटीशन में नहीं है। इस चीज को लेकर मैं एक अलग से वीडियो भी बना सकता हूं। एनीवेज, तो यहां पर नेट प्रॉफिट इज गुड। अब यहां पर बात करते हैं कि पिछले क्वार्टर्स के कंपैरिजन में इस कंपनी ने कैसा किया। तो क्वार्टरली रिजल्ट्स की अगर हम बात करने लगे तो 1325 करोड़ का इनका नेट रेवेन्यू है लेटेस्ट क्वार्टर्स का, which is the highest ever. और जो हाईएस्ट एवर भी है वो अमेजिंगली बहुत ज्यादा डिफरेंस के साथ है। अगर हम थ्री इयर्स बैक के क्वार्टर की बात करें, दिसंबर 18 की बात करें, 624 करोड़ का इनका रेवेन्यू था जो अभी इंक्रीज होकर 1325 करोड़ का हो गया, तो यहां से डबल हो गया है। सेकंड, अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें, 40 करोड़ का इनका नेट प्रॉफिट था जो इंक्रीज होकर 537 करोड़ का हो गया। जो 537 करोड़ नंबर है ये फैसिनेटिंग नंबर है, मींस ये अंदर से आ, कहता है कि इसको तो बस ले लो, खरीद लो और खरीद कर तब तक बैठे रहो जब तक ये बिजनेस यहां से ग्रो कर रहा है। तो यहां पर 537 करोड़ का नेट प्रॉफिट एक क्वार्टर का आना, अगर सेम नेट प्रॉफिट फोर क्वार्टर्स का आ जाए तो ये 2100 करोड़ से ज्यादा का नेट प्रॉफिट बैठता है, 2100 करोड़ का नेट प्रॉफिट बैठता है एक साल का। अब जब 2100 करोड़ का नेट प्रॉफिट एक साल का बैठता है, पूरी मार्केट कैपिटलाइजेशन कितनी है, 13,732 करोड़। तो यहां पर ये कितने के पीई पर है, जस्ट 6 के पीई पर ट्रेड कर रहा है। दैट्स इट. इस मतलब इस तरह से ग्रो करने वाली कंपनी सिर्फ 6 के पीई पर ट्रेड करे, ये चीज ज्यादा लंबे टाइम तक रुकती नहीं है। तो ये आ, कब 12-15 के पीई पर चली जाती है वो मींस टाइम के साथ लगातार चलते हुए हो जाता है। और यहां पर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे यहां पर 537 करोड़ का नेट प्रॉफिट एक क्वार्टर का आया अभी लेटेस्ट क्वार्टर का, हो सकता है नेक्स्ट क्वार्टर का और ज्यादा आए, हो सकता है एक साल बाद, जरूरी नहीं कि 537 के हिसाब से आए, हो सकता है यहां से 150 मींस 50% बढ़ जाए, 150 टाइम्स हो जाए, 150% हो जाए यहां से, तो ये चीजें हो सकती हैं। तो यहां से लगातार ग्रोथ है। अब बात करते हैं टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स की। टेक्निकल चार्ट पैटर्न से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि सेम वीडियो हमने पहले बनाई थी इस पर्टिकुलर स्टॉक की अप्रैल थर्टीएथ 2021 को। अभी इस वीडियो को बहुत ज्यादा टाइम नहीं हुआ है, 8 मंथ्स हुए हैं, 9 मंथ्स हो जाएंगे। तो अगर हम 8 मंथ्स 9 मंथ्स की बात करें, 8 मंथ्स की, तो इस स्टॉक ने कैसा परफॉर्म किया था, उस टाइम पर क्या प्राइस चल रहा था, 617, 617 उस टाइम पर प्राइस था। और 617 प्राइस से थर्टीएथ अप्रैल को, थर्टीएथ अप्रैल अगर हम एक बार देखें कहां पर था, तो exactly thirtieth April was on this date, ये पर्टिकुलर डेट था। आ, यहां पर मैं इसको मार्क कर लेता हूं, this was the time when we had made the video. और उसके बाद में ये वीडियो किस तरीके से यहां से सुपर रॉकेट हुई थी, यहां से आप देखोगे 86% का गेन दिया था इसने विद इन 80 डेज। तो जनरली क्या होता है कि हम अच्छी वीडियोस को भूल जाते हैं और जो एक दो लेगार्ड्स रहते हैं उनको ज्यादा याद रखते हैं, लेकिन लाइफ को जीने का तरीका ये कभी भी नहीं होता। हमने सबको इक्वल इंपॉर्टेंस देनी होती है। तो विद इन 80 डेज इस स्टॉक ने 86% का गेन दिया था। We had made this video. Now again the opportunity is there. तो यहां पर करंट प्राइस क्या है, 933, और 933 जब करंट प्राइस है, हम अगर इसका लाइफ टाइम हाई का प्राइस देखें एक बार कि कितना था, इस स्टॉक ने कैसा ट्रेड कैसा परफॉर्म किया था, लाइफ टाइम हाई वाज 1587। अब क्योंकि हमें, मेरा मन होता है कि chart of the week video में हमेशा कम से कम 40% एक साल का मिल जाए, उस चीज को ध्यान में रख के वीडियो बनाई जाए। तो करंट प्राइस से लेकर अगर ये लाइफ टाइम हाई तक जाता है तो कितने परसेंट का गेन बैठता है, दिस इज 70%, पूरा 70% के आसपास है। अगर एक साल में 70% मिलता है बहुत अच्छी बात है, अगर 40 भी मिलता है, 44% भी मिलता है तो भी मींस इट्स सुपर गेन। 40% अगर मिल जाए हमें अपने पोर्टफोलियो पर एक साल में हर साल, तो 40% सीएजीआर के हिसाब से हमारा पैसा 10 साल में 30 टाइम से ज्यादा होता है। इस चीज को ध्यान रखना, 30 गुने से ज्यादा होता है और 20 साल में ही हमारा पैसा ये मींस 1000 टाइम्स के आसपास हो जाता है। तो जब हम ये बात करते हैं ना vivek भाई इतने पैसे थोड़ी बनते हैं, जो कंपाउंडिंग है, कंपाउंडिंग में बहुत बड़ी पावर है, लेकिन कंपाउंडिंग करते हुए हमें बीच में जो वॉलेटिलिटी आती है ना, इसको एब्जॉर्ब करके चलना पड़ता है, इससे गो थ्रू करके चलना पड़ता है, इसको झेलना पड़ता है, इसको बेयर करना पड़ता है, इसके साथ होकर गुजरना पड़ता है, इसका साथ छोड़ना नहीं होता। तो वॉलेटिलिटी रहेगी, लेकिन ऐसे में मोटे पैसे कमाए जाएंगे, उसका, उसका यही एक तरीका है। अब यहां पर अगर हम टेक्निकल चार्ट पैटर्न की बात करने लगे तो एज सच बहुत बड़ा टेक्निकल चार्ट पैटर्न कुछ नहीं है, लेकिन एक राउंडिंग बनने की जो बात होती है जो काफी बुक्स में बहुत बार बताई गई है, so this is a kind of rounding that is being build up here. तो यहां पर अगर हम देखें तो ये पूरा राउंड बनते हुए इसकी जो डायरेक्शन है वो इस तरीके से लगातार चलती जा रही है और इस तरीके से ये यहां से बनना चाहिए। इसको सपोर्ट करने के लिए जो सुपर रिजल्ट्स हैं वो अपने आप में अमेजिंग हैं। और उसके बाद यहां पर भी अगर कोई इसका सेटअप बनेगा, मेरे हिसाब से अगर इसको लॉन्ग टर्म की बात करें तो हम इसको 5 टाइम्स के लिए भी रख सकते हैं, इसको 10 टाइम्स के लिए भी रख सकते हैं। इट्स ए ग्रोथ स्टोरी और इसी तरह की कंपनीज लगातार आगे चलती हैं। प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है, कोई मजाक वाली बात नहीं है। अगर हम यहां पर बाकी भी इसके फाइनेंशियल्स की एक बार वापस से हम फाइनेंशियल पर चले जाएं और यहां पर एक बार ध्यान करके देखें तो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की बात करते हैं। इट्स ए कंप्लीटली लगातार जो ग्रोथ स्टोरी होती है ना कि एवरी ईयर लगातार प्रॉफिट बढ़ते जाना, एवरी जो इनका नेट प्रॉफिट था जो 100 करोड़ के आसपास रहता था वो बढ़ते हुए 1500 करोड़ तक पहुंच जाना एक साल का नेट प्रॉफिट। बैलेंस शीट में अगर हम रिजर्व की बात करें 932 करोड़ से अपने पैसे से बढ़कर 5000 करोड़ हो जाना। और यहां पर अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें सो शेयर होल्डिंग पैटर्न जो प्रमोटर्स हैं 70% पहले था, अब से तीन साल पहले 70% ही अब है। 70% प्रमोटर्स के पास होना, फिर एफआईआईज के पास भी होना, डीआईआईज के पास भी होना, और पब्लिक में सिर्फ 18% है ना। एंड पब्लिक में जो 18% है that is not actually retailers के पास 18% नहीं है। इसमें से नवीन अग्रवाल जी के पास 5.24% है एंड रजत जी के पास यहाँ पर 1.19% है। तो यहाँ पर सिक्स एंड हाफ परसेंट तो यही निकल गया। तो पब्लिक, रिटेल पब्लिक के पास सिर्फ 12% है और उन रिटेल पब्लिक में भी यहाँ पर जो नेम लिखा हुआ आता है वो उनका आता है जिनके पास वन परसेंट से ज्यादा की होल्डिंग होती है। यहाँ पर vivek singhal जैसे भी बहुत सारे हैं और vivek singhal से दस गुना ट्रेड करने वाले भी बहुत सारे हैं, बीस गुना ट्रेड करने वाले भी बहुत सारे हैं जिनके नाम यहाँ पर अभी तक नहीं है, लेकिन वो स्ट्रॉन्ग हैंड्स हैं। तो यहाँ पर मैं अपनी पोजीशन बनाकर बैठा हूं, आप अपने हिसाब से ट्रेड करेंगे, अपने कहने से ट्रेड करेंगे, मेरे कहने से ज्यादा सीखेंगे। मेरे कहने से एक काम जरूर करना है आपने कि दोस्तों के साथ शेयर करना है। जितना ज्यादा शेयर करोगे उतना दोस्तों का भी फायदा होगा, उतनी ज्यादा ब्लेसिंग्स मिलेंगी। बिलीव मी, बिना ब्लेसिंग्स के इस लाइफ में कोई भी ग्रो नहीं कर सकता। अगर हमारे कर्म ऐसे हैं जिससे हमें ब्लेसिंग्स के बदले कर्ज मिलता है तो कोई ग्रो नहीं कर सकता, और अगर हमारे कर्म ऐसे हैं कि हमें सभी लोगों से ब्लेसिंग्स मिलती है ना, तो कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ अच्छा लाइफ में होना शुरू हो जाएगा, मिरेकल्स होंगे और लगेगा कि इतना अच्छा कैसे हो गया। आ, शायद जन्म कुंडली जब पंडित जी को दिखाई थी तो इतनी अच्छी नहीं थी, तो इतनी अच्छी कैसे हो सकती है? इतनी अच्छी आज की ब्लेसिंग्स किससे हो सकती है? क्योंकि जो आज की ब्लेसिंग्स हैं वो जन्म कुंडली में नहीं लिखी हैं। जन्म कुंडली में जन्म लेने से पहले तक के कर्मों का हिसाब किताब है, उसके बाद का सारा हिसाब किताब यहां पर ऐसे मिलता है। इसको लेकर भी मैं एक नई वीडियो जरूर बनाऊंगा, क्योंकि प्रैक्टिकलिटी अपनी लाइफ में लाना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। तो देखते रहिए, सब्सक्राइब करना, दोस्तों का शेयर करना। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक मुझे करो यार। Thank you so much, have a nice day.